अस्तामने को माई लिए स्टुडेंट्स कैसे हैं बेटा आप सब I hope so all of you are fine मैंने आपको चैप्टर नबर सेमन स्टाट करवाना था ग्रेड टैंथ का चैप्टर नबर सेमन ट्रिग्नोमेट्री का इडेंटिटीज पर बेस करते हैं अब ट्रिग्नोमेट्री का इडेंटिटीज वाला चैप्टर जो चैप्टर नबर सेमन है ये बच्चों को काफी डिफिकर्ड लगते हैं अब डिफिकर्ड लगने का ये मतलब धोड़ी है कि हम उसको चाइस पर छोड़ दे हमारे पास कोई और आप्षिन भी दोना चाहिए ठीक है कि हमने अगर ऐसे प्रिपेर नहीं करना तो हम गिसी अदर आप्षिन से कोई और तरीके से प्रिपेर कर लें तो उसके लिए बेस्ट तरीका बेटा मैंने यही सोचा है अब तो वन मन्स रह गया आपके पेपर्स में और यह चैप्टर ऐसा है जिसमें आप यह तो कह सकते हैं कि हमने लॉग इसमें से अटेंप्ट नहीं करना बट बेटा शॉर्ट क्षिन के लिए तो आपने प्रिपेर करना ही करना है तो आप एकसेप्ट इसके कि आप चैप्टर नम्बर सेमन को शॉर्ट क्षिन के लिए भी चॉइस पर छोड़ दें तो फिर हमारे पेपर में मार्जिन क्या बचेगा तो इसलिए बेतर ही है कि आप इसको चॉइस पर छोड़ने की बजाए बेटा इसके कुछ इंपॉर्टन क्षिन्द हैं जो मैंने जूंस हैं वो आपके लिए इस वीडियो में इंशाला आपको सॉल्फ करवाओंगी वो इंपॉर्टन क्षिन अगर हम करने तो आपका बोर्ट का चैप्टर नम्बर सेवन में से शॉर्ट पर्षिन आएगा वो इंशाला इंशाला कवर हो जाएगा ठीक है हमने फोकस करना है बिटा अपने उन क्षिन्द पे जो हमारे शॉर्ट क्षिन आंसर्ज है जो हमारे चैप्टर नम्बर सैमन में से आएंगे बोर्ट के पेपर में उसको हमने इंशाया है कि हमने अटेम्ट जरूर करना है अब उनको अटेम्ट करना के लिए सब से पहले तो हमें पता हो न चाहिए किस टाइप के क्षिन होंगे वो कौन से क्षिन आएंगे पूरे चैप्टर के आपको पूरा चैप्टर प्रिपेर नहीं करना पड़ेगा मैंने उसके all important questions जोंसे हैं वो जितने past paper में आये हैं वो सारे questions जोंसे हैं मैं आपको वीडियो में solve करवाऊंगी सिर्फ आप मेरी वीडियो में जो question है इनको prepare कर ले अपने board के exam से पहले इन question को अगर आप prepare कर लेते हैं तो chapter number 7 का portion जो आपके board के paper में आएगा वो इन्शालला 100% आप उसे cover कर लोगे इसे clear to all of you आप बहुत असानी से बहुत simple simple question है और ये previous 10 years आप 15 years कहले ये all important questions हैं जो board के paper में आएवे हैं आप chapter number 7 को अगर complete prepare नहीं करना चाते तो सिर्फ ये वाले question prepare कर ले जो मैं आपको करवाऊंगी इन question को अगर आप prepare कर लेते हैं तो फिर आपके पास कोई और जोंसा है वो option नहीं रह जाता के choice पे छोड़ना है या मुझे आएगा नहीं मैं इसको attempt कैसे करूँगा whatever बट ये है करने वाली बात कि अभी मैं आपको जो question स्टार्ट करवाने लगी हूँ ना वो है exercise number 7.1 का फिर 7.2, 3, 4 ये all important questions हैं chapter number 7 में total question अगर आपको मैं बताऊं तो 131 से 135 तक बनते हैं अब जिस बचे ने ये सोचा हुआ है कि मैंने chapter number 7 करना ही नहीं है तो वो 131 question कैसे करेगा तो अभी जो question मैं आपको करवाँगी ये almost 35 है या 30 question है आप पूरे 7 chapter में 131 question प्रिपेर करने की बजाए अभी सिर्फ ये 30-35 प्रिपेर कर ले ठीक है अब अगर आप बस ये कर लो तो आपके board के paper में इन ही में से question आयागा ठीक है ये 100% जोंस है वो confirm है और इसके इलावा chapter 7 पूरा मैंने नहीं करवाना पूरा मैं इंशाला अपने channel पे ज़ूर upload करूँगी वो exercise वाइस जैसे मैं मेशा पहले मैं था आपको करवाती हूँ लेकिन अब time हमारे पास कम है तो उस time को जोंस है वो हम देखते हुए कोई ऐसी option जोंस है वो ढूरते हैं सर्च करते हैं जिससे हमारा chapter number 7 का सारे concept भी हमारे clear हो जाएं और board के paper में जो question आने है उस तरह की सारी practice भी हो जाए अब हम start करते हैं बेटा अपना first question convert 25 degree 30 minute into decimal degree ठीक है वो क्या कह रहे है वो कह रहे है कि 25 degree 30 minute को degree में convert करो यह जो minute का इसके साथ symbol है इसको आप हतम कर दे start करते हैं अब इसमें लाई रमाने रही आपके पास क्या है आपके पास आ जाएगा 25 degree ठीक है plus 30 divided by 60 60 आपके पास क्या आ जाएगा यह है आपके पास minute minute की जगा मैंने इसको 60 से डिवाइड कर दी है तो मेरा minute वाला symbol जो है वो किसमें convert हो जाएगा degree में convert हो जाएगा 25 degree plus 30 divided by 60 जब minute को 60 पे डिवाइड कर दें तो उसका unit जो है वो minute से किसमें चला जाएगा बिटा degree में चला जाएगा अब आपके पास आजाएगा 25 degree plus 30 को 60 से डिवाइड करें तो आपके पास आता है 1 by 2 1 by 2 को जब आप डिवाइड करोगे तो आपके पास क्या आजाएगा 0.5 degree 25 में 0.5 plus करेंगे तो आपके पास आ जाएगा 25.5 degree That is your answer अब 2 marks का अगर ये question बोर्ड के वेपर में आया हुआ है तो बटा इसको क्या आप choice पर छोड़ देंगे So simplest or so easy question है इसको आप choice भी नहीं छोड़ सकते आप इसकी one time preparation करो practice करो two time practice करो three time practice करो तो ये आपको आए गई आएगा इसमें ऐसा जैसा तो कोई हाई फाई rule है नहीं कि जो आपको बहुत ज़्यादा मुश्किल लग रहा हूँ या आपसे solve ना हो रहा हूँ मैंने आपको बताया है minute को degree में convert करने के लिए हमेशा 60 से क्या करते हैं divide अब हम करेंगी इसका next question next question में वो आपको कहरा है find L when theta equal to 180 degree R equal to 4.9 cm L आपने find करना है theta की value given है और R की value भी given है ठीक है इसके अंदर हम formula यूज़ करेंगे formula क्या होता है L equal to R theta but ये compressor है कि theta degree में नहीं होना चाहिए theta radian में होना चाहिए ठीक है अगर degree में आ जाए तो हम उसे radian में convert करनेंगे radian में convert करने के लिए हम किस्से multiply करते हैं pi by 180 से 180 180 से क्या हो गया cancel तो आपके पास क्या हो गया theta equal pi radian theta equal pi radian अब आपने इसको formula में put करना है L की कोई value नहीं है L as it is R की value 4.9 है आपके पास centimeter और theta आपके पास क्या है बिटा pi radian ठीक है अब आपने क्या करना है L equal to 4.9 को pi से multiply करें pi की क्या value होती है 3.14 और देखते हैं हमारा answer आता है या नहीं 4.9 को 3.14 से multiply करें तो आपके पास क्या है 15.386 L और R का unit है मिशा सेम होता है theta को unit हमिशा radian होता है ये आपने याद रखना है आपके पास R का क्या unit है centimeter तो L का unit भी आपके पास क्या होगा centimeter अभी मैंने आपको दो question करवाए हैं एक question में आपने क्या करना था बेटा एक question में आपने 25 degree 30 minute को convert करना था ठीक है उसके बाद आपने L find करना है तो L find करने के लिए बेटा आपने क्या करना है theta की value given है 180 degree और R भी आपके पास given है 4.9 cm मैंने आपको ये बताया है कि theta का अभी भी degree में हम value put नहीं कर सकते theta की हमें उस degree को किसमें change करना पड़ेगा radian में तो radian में convert करने के लिए हमने किस से multiply कर दिया पाई by 180 से जब पाई by 180 से हमने multiply किया तो हमारे पास आगया पाई radian अब हम formula की तरफ गए उसमें हमने जो जो data given था वो put कर दिया R की value given थी theta की value given थी 4.9 को 3.14 से multiply करो तो आपके पास आजाता है 15.386 सेंटी मीटर यह आपके पास किस का answer आगया L का question number 3 है आपके पास verify the identity यह सारे past papers वाले question है यह सारे board के questions है जो board के papers में आए हुए है most important questions 1 minus sin theta 1 plus sin theta equal a cos square theta इसको हम solve कैसे करेंगे हमारे पास 1 minus sin theta 1 plus sin theta left hand side है इसके अदर identity use होगी कौन से identity use होगी अगर आपको याद हो तो a minus b a plus b तो a minus b a plus b का क्या formula होता है अगर आपको याद है a minus b और a plus b equal होता है a square minus b square के इसके अदर हम वो use करेंगे ठीक है a की जगा आप क्या लिखोगे one square b की जगा क्या लिखोगे sin theta का square आपके पास आगया one minus sin square theta one minus sin square theta किसके equal होता है one minus sin square theta equal होता है cos square theta ठीक है अब आपके पास एक ट्रिग्नोमेट्री का identity है अगर आपको याद हो तो sin square theta plus cos square theta equal to one इधर से अगर मैं आपसे कहूँ के sin square theta की मुझे value find out करके दें तो simple सी बात है बेटा plus cos square theta उदर जाके क्या हो जाएगा minus cos square theta तो sin square theta के जगा आप क्या लिख सकते हो one minus cos square theta जब बाहर minus आजाए तो उन्दर का sin है मेशा क्या हो जाता है change अब जब हमने sin change कर दिया है तो plus one minus one से क्या हो गया cancel हमारे पास क्या आगया cos square theta तो cos square theta क्या है बेटा ये तो right hand side है ये तो आपने proof करनी थी ये लिखे हुई है left hand side आपको अगर understand कर ली है आपने मैं इसे repeat कर देती हूँ one minus sign theta one plus sign theta given है ये two marks का वेपर में question आता है और बेटा बहुत ज़्यादा easy है इसको अपने choice पे कभी नी छोड़ना जितने question मैं आपको करवा ली हूँ अगर आप ये ही सारे कर लेते हो prepare board के paper के लिए तो इंशालला इसी में से आपका question आजाएगा और आप इसे easily solve कर लोगे a minus b a plus b इसमें identity यूज़ हो रही है वो equal होती है a square minus b square के a की जगा आपके पास यहाँ पर one use हो रहे है और b की जगा आप यहाँ पर sin theta use कह रहे हो a square minus b square one का square one नहीं होता है ठीक है उपर लिखने की जूरत नहीं है minus sin square theta sin square theta क्या होता है sin square theta plus cos square theta always equal to one इधर से अगर हम sin square theta की value compute करें तो वो plus cos उदर जाके क्या हो जाएगा minus तो आपके पास sin square theta की क्या value आगई है one minus cos square theta इसको यहाँ पर बुट कर दो sin square theta की जगा पर बाहर minus है अंदर का sin क्या हो जाएगा change plus one minus one से क्या हो गया cancel तो आपके पास क्या आगई है cos square theta तो right side पे क्या लिखावा है cos square theta left hand side किसके equal आगई है right hand side की यह आपने क्या कर लिए proof next question है बेटा आपके पास how many minutes are there in two right angles most important question है both के paper point of view से how many minutes are there in two right angles सबसे पहले तो आप मुझे यह पता है two right angles कौन से होते है right angle कौन सा होते है right angle तो 90 degree का होते है और two right angles का क्या मतलब होगा two right angles का मतलब होगा 90 degree plus 90 degree तो यह आपके पास क्या आ जाएगा यह आपके पास आ जाएगा 180 degree दोनों को plus करो उसने कहा हाओ many minutes तो आपको degree में आज़र नहीं चाहिए आपको किसमें आज़र चाहिए minutes में तो आप degree को किसमे करोगे convert minute में तो आप 180 को multiply कर दोगे किसे 60 के साथ तो आपके पास क्या आ जाएगा आपने degree को किसमे convert करना है minute में तो आप क्या कर दोगे इसे 60 से multiply कर दोगे आपके पास आ जाएगा 108 00 और उपर symbol आ गया minute मिनٹ کا सिंबल क्यों आया है क्योंकि आपने इसको 60 से क्या कर दिया है मिल्टी प्लै कर दिया है तू माक्स का ये कुष्चन बोर्ड के पेपर में आ रहा है तो प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इसको चॉइस में ना छोड़े जितने कुष्चन मैं करवा रही हूँ इसकी वन टाइम टू टाइम प्रैक्टिस कर ले इन्शाला इन्शाला इन्ही में से कुष्चन आपको बोर्ड के पेपर में आएंगे और आपने छोड़ के नहीं आने आपने करके आने है और चैप्टर नमबर सेवन की डैफिनेशन की बात करें तो इस वीडियो से पहले मैंने वो डैफिनेशन वाली वीडियो भी अपलोड कर दी हूए है और मॉस्ट नाइन एटू नाइन डैफिनेशन है जो इस पूरे चैप्टर में से है तो वो बहुत simple और बहुत easy definition है उनको भी आपने prepare करके जरूर जाने है ठीक है